हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online GS by Diwakar में। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है अच्छे होंगे। अभी तक हमारा जो सेशन चल रहा है करंट अफेयर्स का, उसके बाद हम एक और सेशन शुरू करने वाले हैं Environment का। ये Environment इसमें करंट ऐड रहेगा और सभी फैक्ट इसमें बताए जाएँगे जो कि एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। ये Environment का सेशन आपकी सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, जैसे कि आपका कोई भी एग्ज़ाम हो गया, uppcs हो गया, पीसीएस हो गया, net हो गया, सेट हो गया, टेट, सी टेट, यूपी टेट, अन्य सभी परीक्षाओं के लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इनमें इस टाइप के फैक्ट लिए गए हैं जो कि डायरेक्ट पूछे जाते हैं, डेटा भी इसमें कनेक्ट किया गया है, तो आप लोग इसको ज़रूर देखिएगा और चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरू करते हैं हम आज का पहला लेक्चर। पहला टॉपिक है ये, पहला शुरू करते हैं यहाँ से। ये कुछ नॉर्मल सी चीज़ें हैं जिनको आप जानते ही होंगे, लेकिन शुरू इसको बेस से किया जाता है तो वहीं बेस से हम इसको शुरू करेंगे। राष्ट्रीय उद्यान को क्या कहा जाता है? नेशनल पार्क कहा जाता है। अभ्यारण्य या विहार को क्या कहा जाता है? सेंचुरी कहा जाता है। जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र को क्या कहा जाता है? उसको बायोस्फीयर रिजर्व कहा जाता है। संरक्षण रिजर्व या कंजर्वेशन रिजर्व को क्या कहा जाता है? कंजर्वेशन रिजर्व कहा जाता है। सामुदायिक रिजर्व को कम्युनिटी रिजर्व कहा जाता है। और आगे, देश में कुल संरक्षित क्षेत्र कितने हैं? तो नौ सौ अट्ठानवे हैं। देश में कुल वन्यजीव अभ्यारण्य कितने हैं? पाँच सौ सड़सठ हैं। देश में कुल सामुदायिक रिजर्व कितने हैं? वो दो सौ बीस हो गए। देश में कुल राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं? एक सौ छः हो गए। देश में कुल राष्ट्र संरक्षण रिजर्व हो गए एक सौ पाँच। ये ऐसे फैक्ट हैं जो कि डायरेक्ट पूछे जाते हैं और इनमें हमें काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाती है, तो इनको आप एक से दो बार देखेंगे आपको अच्छे से याद भी हो जाएँगे। चलिए नेक्स्ट, देश में कुल जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र हैं अठारह, जिसमें कि बारह यूनेस्को के धरोहर में शामिल हैं। देश में कुल टाइगर रिजर्व कितने हैं? तिरपन, फिफ्टी थ्री हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। देश में कुल हाथी रिजर्व कितने हैं? तो ये हाथी रिजर्व आपके बत्तीस हो गए।
देश में कुल रामसर स्थल कितने हैं? सेवेंटी फाइव, पचहत्तर। सर्वाधिक वन्यजीव अभ्यारण्य वाला संघ राज्य कौन सा? संघ राज्य आपका अंडमान हो गया, जिसमें 97 है। और सर्वाधिक वन्यजीव अभ्यारण्य वाला राज्य कौन सा है? राज्य आपका महाराष्ट्र हो गया, जिसमें कि उनचास वन्यजीव अभ्यारण्य है। सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान या पार्क वाला राज्य कौन सा हो गया? मध्य प्रदेश, इसमें 11 राष्ट्रीय पार्क हैं। सर्वाधिक जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र वाला राज्य मध्य प्रदेश हो गया, इसमें तीन है। सर्वाधिक संरक्षण रिजर्व वाला संघ राज्य जम्मू कश्मीर हो गया, तेईस हैं, तैतीस, सॉरी, जम्मू कश्मीर में कितने हैं? तैतीस। सर्वाधिक संरक्षण रिजर्व वाला राज्य कौन सा है? संरक्षण रिजर्व वाला राजस्थान हो गया, अठारह है। सर्वाधिक सामुदायिक रिजर्व नागालैंड में है, एक सौ चौदह। चलिए आगे देखते हैं। अब ये 2023 जनवरी से लेके डेटा आए हैं, इनको देख लेते हैं। ये डेटा डायरेक्ट दिया गया था, इसको थोड़ा सा डिटेल में बताया गया है। राष्ट्रीय वन्यजीव डाटाबेस रिपोर्ट जारी की गई, कब की गई थी? 4 जनवरी 2023 को जारी की गई थी। हाल ही में जारी राष्ट्रीय वन्यजीव डाटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत में कुल संरक्षित क्षेत्रों का नेटवर्क कितना है? नौ सौ अंठानवे है। ये कब? मई 2022 में कितना था? नौ सौ नब्बे संरक्षित क्षेत्र थे, जो कि अब कितने हो गए हैं? नौ सौ अंठानवे। ये कब है? जनवरी 2023 को ये रिपोर्ट आई है, उसमें नौ सौ अट्ठानवे हुए हैं। राष्ट्रीय वन्यजीव डाटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत के नौ सौ अट्ठानवे संरक्षित क्षेत्र कितने क्षेत्रों को कवर करते हैं? तो इसका क्षेत्र कवर एरिया कितना है? तो एक हज़ार एक लाख तिहत्तर हज़ार छः सौ उनतीस पॉइंट पाँच दो वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को यह कवर करते हैं। राष्ट्रीय वन्यजीव डाटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत के नौ सौ अंठानवे संरक्षित क्षेत्र कितने प्रतिशत क्षेत्र को कवर करते हैं? तो पाँच पॉइंट आठ प्रतिशत को यह कवर करते हैं। ये प्रतिशत जरूर याद रखिएगा क्योंकि ये ऐसे ही पूछा जाता है। पाँच पॉइंट दो आठ प्रतिशत को यह कवर करते हैं। राष्ट्रीय वन्यजीव डाटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत में कुल राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं? तो इसमें 106 राष्ट्रीय उद्यान हैं। राष्ट्रीय वन्यजीव डाटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत में कुल कितने वन्यजीव अभ्यारण्य हैं? पाँच सौ सड़सठ हैं, जो कि अभी आपको हमने ऊपर लिस्ट दी थी, उसमें पाँच सौ सड़सठ थे। राष्ट्रीय वन्यजीव डाटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत में कुल कितने सामुदायिक रिजर्व हैं? तो सामुदायिक रिजर्व 220 हैं। राष्ट्रीय वन्यजीव डाटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत में कुल कितने राष्ट्रीय, कुल कितने संरक्षण रिजर्व हैं? तो वो 105 हो गए।
चलिए आगे देखते हैं। भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सबसे अधिक वन्यजीव अभ्यारण्य है? तो ये अंडमान निकोबार में है। अभी आपको उसमें डेटा दिया था, अंडमान में थे। राष्ट्रीय वन्यजीव अभ्यारण्य के अनुसार अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने हैं? 97 वन्यजीव अभ्यारण्य हैं। सबसे अधिक वन्यजीव अभ्यारण्य वाला राज्य महाराष्ट्र में हो गए आपके उनचास, कर्नाटक में पैंतीस हो गए, दूसरे नंबर पर कर्नाटक आ गया, हिमाचल में अट्ठाईस हो गए, थर्ड पे हिमाचल आ गया। पहले पे महाराष्ट्र, दूसरे पे कर्नाटक, तीसरे पे आपका हिमाचल प्रदेश हो गया। उनचास, पैंतीस, अट्ठाईस, ये इनके याद रखिएगा। सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में ग्यारह हो गए, पहले नंबर पर मध्य प्रदेश हो गया। असम में आपका सात हो गए, सेकंड नंबर पर आ गया। महाराष्ट्र में छः हो गए, केरल में छः हो गए। केरल और महाराष्ट्र का बराबर है, कोई भी दिया जा सकता है, कोई एक ही पूछेगा या फिर डायरेक्ट ऐसे पूछ सकता है केरल में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं, ऐसे पूछ सकता है। चलिए नेक्स्ट, सर्वाधिक संरक्षण रिजर्व किस राज्य में है? तो जम्मू कश्मीर सबसे ज़्यादा है, तैंतीस हैं, उसके बाद राजस्थान में अठारह हैं, उसके बाद कर्नाटक में चौदह हैं। सर्वाधिक सामुदायिक रिजर्व किस राज्य में है? सबसे ज़्यादा नागालैंड में हो गया एक सौ चौदह, पहले नंबर पर नागालैंड हो जाएगा, दूसरे पर आपका मेघालय इसमें के चौहत्तर हैं, मणिपुर आपका ग्यारह हो जाएगा, थर्ड पे आपका मणिपुर आ जाएगा ग्यारह। ठीक है, चलिए दुनिया भर के 119 देशों में बायोस्फीयर रिजर्व का नेटवर्क बढ़कर हो गया है। कितना हो गया है 119 देशों में? 631 हो गया है। ठीक है, वर्तमान में भारत में अधिसूचित बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं? अठारह हैं। नेक्स्ट, बायोस्फीयर रिजर्व का कार्यक्रम यूनेस्को द्वारा कब शुरू किया गया था? 1971 में। दुनिया का पहला बायोस्फीयर रिजर्व स्थापित किया गया था, कब किया गया था? उन्नीस सौ नवासी, उन्यासी में। ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? हेमिस है, जो कि कहाँ पे है? लद्दाख में। भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, जो कि साउथ वंटन द्वीप नाम से ये फेमस है। भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान, इसको कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान या फिर जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान भी बोलते हैं, जो कि उत्तराखंड में है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य है। कौन सा? हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य। चलिए आगे देखते हैं।
उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य पटना है। वन्यजीव अभ्यारण्य ये उत्तर प्रदेश का है, ठीक है, इसको बिहार का ना समझना, पटना समझ के। पटना वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है। ये डायरेक्ट ऐसे ही पूछा जा सकता है। तो इसमें क्या है, काफ़ी कन्फ्यूजन भी हो सकती है पटना के नाम से, ज़्यादातर इसको बिहार में लगा के आएंगे। तो इन जैसे कन्फ्यूजन वाले होते हैं उनको एक पेज पर लिख कर आप अपने टेबल पर सामने चिपका सकते हैं और इनको एक दो बार आप देखेंगे, चलते फिरते देखेंगे, आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। या ये फिर ऐसी चीज़ें होती हैं जो कोई कभी भूलते नहीं हैं इनको, ठीक है। सैटेलाइट फ़ोन का उपयोग करने वाला देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो काजीरंगा है ये। कहाँ पे? असम में। भारत के किस जीव मंडल संचयन क्षेत्र का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो ये ग्रेट निकोबार का है। सर्वाधिक अभ्यारण्य वाला राज्य कौन सा है? अंडमान निकोबार हो गया। सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य कौन सा हो गया? मध्य प्रदेश। सर्वाधिक जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र किसमें है? ये भी मध्य प्रदेश में है। चलिए आगे देखें। भारत में सर्वाधिक राष्ट्रीय पार्कों की संख्या किसमें है? अभी बताया था अंडमान निकोबार एवं मध्य प्रदेश में हो गई। ये केंद्र शासित प्रदेश हो गया, ये राज्य हो गया। भारत में वर्तमान में संरक्षित क्षेत्र पीए की श्रेणियाँ कितनी हैं? चार श्रेणियाँ हैं। नाम क्या क्या है उनके? राष्ट्रीय उद्यान, अभ्यारण्य, संरक्षण रिजर्व या फिर सामुदायिक रिजर्व। ये चारों इनकी श्रेणियाँ हो गई, ठीक है। सामुदायिक रिजर्व सी आर क्या है? ये भी सी आर संरक्षित क्षेत्रों यानी कि जो ये पी ए संरक्षित क्षेत्र है ना, इनको संदर्भित करता है। और आमतौर पर जो स्थापित राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य और भारत के आरक्षित और संरक्षित वनों के बीच बफर जोन को या कनेक्टर जोन और एक मिनट माइग्रेशन कॉरिडोर के रूप में यह कार्य करता है, जिन्हें वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर द्वारा कानूनी पात्रता प्रदान की जाती है। ये इसमें डिसाइड करता है कि कौन सा बफर जोन में रखा जाएगा, कौन सा कोर जोन में रखा जाएगा, किसमें ह्यूमन जा सकते हैं देखने के लिए, घूमने के लिए, किसमें नहीं जा सकते हैं। ये ये सी आर का काम होता है। चलिए आगे देखते हैं। जलवायु परिवर्तन से प्रभावित लोगों के लिए देश की पहली पुनर्वास कॉलोनी का निर्माण किया जा रहा है, वो कहाँ पे है? उड़ीसा में है, ठीक है। कौन सी? पहली पुनर्वास कॉलोनी। किस राज्य में छह राष्ट्रीय उद्यान, अठारह अड़तालीस वन्यजीव अभ्यारण्य और तीन रामसर साइट हैं? तो वो महाराष्ट्र हो गया आपका। केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन तथा श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने भारतीय वन्यजीव संस्थान देहरादून उत्तराखंड में स्थापित किए गए पश्मीना प्रमाणन केंद्र पीसीसी का उद्घाटन किया, कब किया गया था ये? 19 मई 2023 को, ठीक है, 19 मई 2023 को क्या था ये? पश्मीना प्रमाणन केंद्र किसने किया था ये? श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने। भारत की सबसे लंबी झील जो सुंदरबन के बाद दूसरा सबसे बड़ा रामसर स्थल भी है, तो वेम्बनाड झील हो गई। कहाँ की है ये? केरल की है। विश्व के सबसे बड़े आबाद नदी द्वीप जो कि पूर्वोत्तर भारत का एक प्रमुख सांस्कृतिक केंद्र है, उसका नाम क्या है? माजुली द्वीप है, जो कि सबसे बड़ा भी है, असम में है, ठीक है। उत्तर भारत का प्रथम औद्योगिक बायोटेक पार्क स्थित है, कहाँ पे है ये? कठुआ में है। कठुआ कहाँ पे है? जे एंड के, जम्मू कश्मीर में है। हाल ही में किस राज्य के कालेसर नेशनल पार्क में 110 वर्ष बाद टाइगर देखा गया? तो ये कालेसर कहाँ पे है नेशनल पार्क? हरियाणा में। इसमें आपके दो हो गए, 110 वर्ष बाद इसमें टाइगर भी देखा गया और कालेसर कहाँ पे है? हरियाणा में हो गया। देश का सबसे बड़ा सिटी फॉरेस्ट स्थित है वृंदावन में। वृंदावन कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में, हमारे बिल्कुल पास में ही है ये। आगरा से सिर्फ इसको एक घंटा लगता है पहुँचने में, आराम से जाते हैं। बहुत अच्छी जगह भी है, कभी आओ आप लोग भी देखना। हाल ही में उत्तराखंड के किस स्थल को आपदा संभावित क्षेत्र घोषित किया गया है? तो ये जोशीमठ को किया गया है। हाल ही में एशियाई जलपक्षी गणना 2023 की गई, कब की गई थी ये? 7 जनवरी 2023 से या 22 जनवरी 2023 तक की गई है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। सेशन कैसा लगा ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे कि आपको न्यू वीडियो जब भी हम अपडेट करें आपके मोबाइल पर वाइब्रेशन हो जाए, ठीक है। तो अपने फ्रेंड्स को भी ये शेयर कीजिएगा, इसमें जो भी कमी है वो भी बताइएगा और सेशन कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। और प्ले स्टोर से आप हमारा चैनल भी डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप है online G S by Diwakar के नाम से, जिस पर कि आपको सभी पीडीएफ, इसकी जो पीडीएफ है वो सभी आपको ऐप पर मिल जाएंगी, आप आसानी से उनको देख सकते हैं। और भी जो भी आपको पीडीएफ चाहिए, कई सारी तैयारियां उस पर कराई जाती हैं, आप एक बार डाउनलोड करें ऐप को, अपने फ्रेंड्स तक शेयर करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।